क्लोज देंट्स नौव यार बिंग टू स्टार्ट अ नियू चप्टर लॉज ओफ मोशन तो आए शिखते हैं इसकी पहले आपनी जो पड़े थी वो था काइनेमेटिक्स इसमें क्या पढ़ा जाता है श्टुड़ी और मोशन बिद नुइंग दर विदाउट नुइंग दर कॉज ओफ मोशन हो रहा है बट क्यों हो रहा है इसके बारे में नहीं पढ़ते हैं बट मोशन का कॉज क्या है हम इसके बारे में नहीं बढ़ते हैं यह पार्ट कानेमेटिक्स कराता है जो अब आपने सीख चुके हैं अब जो पढ़ने जा रहे हैं वो है डानेमिक्स ठीके है यहां हम लोग सिखेंगी अस्टोडी ओफ मोशन बिद नौइंग द काउज अफ मोशन नौइंग द काउज अफ मोशन नौइंग द काउज अफ मोशन के अब आट लोग यहां भी मोशन के बारे नहीं पढ़ेंगी बट मोशन का काउज क्या है यह भी जानने की कोसिच करेंगे तो यह पार्ट मेकैनिक्स का डानेमिक्स करता है तो आईए हम लोग स्टार्ट करते हैं सबसे पहला वोड्ट जो सीखेंगी वो है इनर्सिया इनर्शिया इसे अप्लिक सकते हैं रेजिस्टेंस तू चेंज रेजिस्टेंस तू चेंज इनर्शिया वर्ड है इसका मिनिग है यहां पर कि कोई अब्जेक्ट अपने इनिशियल कंडिशन को चेंज नहीं करना चाहता तो अब्जेक्ट की उस प्रपार्टी को यह ना प्रपार्टी ऑफ ऑप्जेक्ट इस इनिशियल कंडिशन क्या का लाएगा इनर्शिया इनर्शिया ऐसा बोल सकते हैं कि अब्जेक्ट की एक टंडेंसी है जिसके कारण वो अपना initial condition में रहना चाहता है अब इसे समझते हैं कि initial condition में रहना चाहता है इससे कैविनिक है मैं ऐसे आपको बताता हूँ चलो कोई बच्चा late night तक late night तक वो रात में पढ़ा है तो टेबल पे उसकी किताबें पढ़े हुई है चलो मैं उसके study material कुछ यहाँ पढ़ा हुआ है जब को सुबह आएगा रात में सो गया हूँ फिर सुबह अपजर्ब कर रहा है कि जहाँ पे वो अपना study में study material रखा था बिल्कुल बैसे ही रखा हुआ है means अगर वो initialy rest में था तो वो rest में ही है वो move नहीं किया है क्यों नहीं move किया क्योंकि object की tendency होती है कि वो जिस condition में है वो वैसा ही रहे उसे वो change नहीं करना चाहता वो खुद से change नहीं करना चाहता समझेगा मेरी बात को वो खुद से change नहीं करना चाहता हूँ जैसा है वैसा ही रहना चाहता है और ऐसा ही tendency को इनर्सिया बोगते है चीक है अब और वीटिसस कर सकते हैं कि अगर कोई बहुत ही असमुद सर्फिस से थिरटकली friction बिलकुल नहीं है कोई अप्सक्षर नहीं में सर्फिस में और वैसे केस में अगर कोई object कोई स्पेश स्लाइड करा दो थोड़ा तो वो मूब करता रहा है constant velocity constant velocity इसकी बिलास्टी भी चेंज रही होगी क्यों क्योंकि अगर वो constant बिलास्टी से मूब कर रहा है तो वो अपने आप मिनिंग समझेगा अपने आप कोई भी external effort नहीं लगाया गया है तो वो अपने आप अपनी constant velocity को चेंज नहीं कर सकता ठीक है न तो देखो यह अगर यह constant velocity से मूब कर रहा था तो वो constant velocity से ही मूब करते रहता है यह भी क्या हुआ inertia हुआ inertia का meaning आपको मैंने क्या ही बताया कि object की यह property है जिसके कारण वो अपना initial condition को change नहीं करना चाहता ठीक है अब इसी तरीका से अगर कोई object किसी given direction में चल्वा straight line motion पे है को object अ straight line motion कर रहा है तो वो अपनी direction में मूब करता रहेगा ठीक है अपने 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 नहीं करना चाहेगा अपने आप मैं नहीं को बताना है यह चाह रहा हूं कि कोई भी object अपने आप अपना initial condition change नहीं करना चाहता और object की ऐसी tendency को inertia बोलते है मिन्स कोई object अगर rest में है तो वो rest में ही रहना चाहेगा मैंने आपको यह मबल बताए कि आपने book को table पे रख दिये हैं रात में तो सुबह वो अपने आप नहीं move कर सकते सुबह देखो कि तो बैसे एक table पे रखा रहेगा जैसे आपने रात में छोड़े थे क्यों? क्योंकि इसकी tendency है कि वो अपना initial condition change नहीं करेगा initially वो rest में था तो वो rest में ही रहेगा अगर कोई object constant velocity से move कर रहा है तो अपने आप रुख नहीं सकता वो constant velocity से move करता रहेगा क्यों? उनकी object की यह tendency होती है कि वो अपना initial condition को maintain रखे वो अपने आप change नहीं करना चाहता उसी तरीका से किसी given direction में अगर जो आप कोई object है तो वो उसी direction में move करता रहेगा वो अपनी direction भी change नहीं कर सकता अपने आप word को ध्यान से सुनिएगा मैं इस सारी चीज़े जो बोल रहा हूँ कि वो initial condition को maintain करके रखना चाहता है वो change नहीं करना चाहता अपने आप खुद से वो change नहीं करना चाहता अगर कोई external factor नहीं है तो वो अपना initial condition को maintain रखेगा ठीक है ना? और यह क्या का लाता है? inertia tenancy of the object due to which it remains in its initial condition ठीक है? आप इसे अराम से नोट कर लेना अब इसे मैं के टेग्राइज करता हूँ inertia को इस थरीका से डिवाइड करते हैं इसे बंहाँ को और यह को commissioner इनर्शिया और मोशन, इनर्शिया और डिरेक्शन, हमने इनर्शिया को सब पार्ट में डिवाइड किया है, यहीं कि टाइट्स ओफ इनर्शिया बोला जा है, तुमनों पढ़ाएंगे इनर्शिया और रेस्ट, इनर्शिया और डिरेक्शन, तो आईए जानते हैं इनर्शिया और रेस्ट क्या है, मिन्स जब कोई अब्जट रेस्ट कंडिशन में होगा, ठीक है न, तो वो रेस्ट में ही रहना चाहेगा, समझना मेरी बात को, अगर कोई अब्जट रेस्ट में है, तो वो रेस्ट में ही रहना चाहेगा, अपने आप वो रेस्ट कंडिशन को चेंज नहीं करेगा, तो ये कालाएगा इनर्शिया और रेस्ट, बन्हें उसे रेस्ट में रहने की इनर्शिया है, रेस्ट में रहने की इनर्शिया क्या मिनिंग होगा, तो अपना रेस्ट कंडिशन वो चेंज नहीं करना चाहता, अब वो अपने आप चेंज नहीं करेगा, चेंज नहीं करेगा, तो ये कालाएगा, इनर्शिया और मैं बात कर लूँ इनर्शिया और रेस्ट में रहेगा, टैरेक्शन क्या होगा तो अगर कोई ऑबजेक्ट ऐक डंसले हैं तो वो अपनी डारेक्शन भी देशंगे ति नहीं कर सकता अपने आप तो यह कल डाएगा और डारेक्शन छह चल लौना ऑले तो यह का लाएगा इनर्सिया ओफ रेस्ट अब इसे किलियर करते हैं एक एक्जाम्पल से कि सुनिए एक एक्जाम्पल लेता हूं कि कोई ऑब्जेक्ट हो या ऐसा लेते हैं ना सबसे असा हूं या अपने नाइथ में पड़े भी हों एक बस है और यहां पैसेंजर है यहां बिठा दो पैसेंजर को चलो ऐसा बड़ा सीठ था और विचारा पैसेंजर एसे बैठा हुआ है ठीक है और बड़ा बनाते हैं बस छोटी होगी है यहां पैसेंजर है वो बैठा हुए है इस वाले सुने को जैसे ही गाड़ी स्टार्ट होती है समझना इस बात को जैसे ही गाड़ी स्टार्ट होती है तो यह पैसेंजर पीछे की तरह जुक जाता हुआता है अ अब इसे कॉमन प्रैक्टिस्स की बात है आप करके देख लेना जहाए बस में बैठने हो अब बेंब्ट कुछ होती है जिए कोई पर्शन बैठा हुए पीछे की तरह प्रणा किसी चीज़गों पकड़े ओए रोए यहांसे बैठा हुआ था तो जिएसा किस बेंब्स सब बासे अनना करे岌कर पीछे की तरह प्रणा रेच्ञ आधा में था आभी बस गड़ी रिस्ट में है यह परसन में होता क्या है कि यह नीचे का पॉर्षन है सुट के साथ करे ज़ू पॉर्षन है जैसे ही बस स्टार्ट होती है लो तो है क्या पहले यह रेस्ट में है willow रेस्ट में ही रहना चाहेगा बट जैसे हिं बस सदार्ट होती है मुज़कर अ करने लखता है तो परसन का जो हाट कोरशन है वह स्टीट के साथ खोंगी कोड़ीमूव करने लगता है भर्ट जो ऊपर वला person वह कहा है है कि पहले रेस्ट में था तो लेयस में ही तो तो हुगा यह ये और नीचे वला पॉर्सण निकल गया सपı देखो यह बार और यह ही रहना चाहता है और और नीचे वाला portion जो seat के साथ है वो आगे बढ़ना चाहता है तो जब आगे बढ़ेगा तो उपर वाला चीज को नहीं लेगा कि इसके रस्पत में पीछे चला गया एक्चुली जो इसका उपर का portion है वो अपने place में ही रहना चाह रहा है बट नीचे का portion मूब कर गया तो हमें लगा कि परसन पीछे की तरह जो गया है तो यह किसका एक्जामपर हो गया इनर्सिया और रेस्ट का क्योंकि वो रेस्ट में रहना चाहता है और इसका नीचे का portion जैसे ही आगे बढ़ा पीछे आ गया हो तो यह एक्जामपर हो गया इनर्सिया और रेस्ट का आपके पास subjective question आ सकते हैं कि जब बस start होती है तो passenger पीछे की तरह जुख जाता है यह किस इनर्सिया का example है यानि किस type of inertia है तो आपका answer होगा It is the inertia of rest Question फिर से सुनो जब बस start होती है तो passenger पीछे की तरफ जुख जाता है यह किस type का inertia है तो answer है inertia of rest और explanation है कि जब बस start होती है तो seat के साथ जो portion है person का वो तो move कर जाता है बट उपर वला अभी भी अपने position पे रहना चाहता है तो बैसे cases में यह portion देखो ऐसे move कर गया उपर वला यही रहना चाहरा है तो हम यहां से देखते हैं तो क्या ही लग रहा है कि नहीं जो person है वो पीछे की तरफ जुख गया है actually वो ही है इसका नीचे वला person आगे निकल गया है चलि जैसे भी आपको समझाना चाहिए तो यह example होगा inertia of rest का ठीक है कि दूसरा कि इसी में समझते हैं इनर्स्य आफ मोशन इसका यह आपको देखो यह बैस है अभी बैस को स्टार्ट होई थी तो वो चल रही है आपको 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 बेटा हुआ है अब जैसे ही बस में ब्रेक अब लाय होता है ये पर्सन जो भी बैठे हुए थे ये आगे की तरफ जुक जाते हैं जैसे ही ब्रेक अपलाए हुआ पर्सन आगे की तरफ जुक गया अब भी देखते हैं आप बाइच चला रहे हों तो जैसे ही आप ब्रेक लगाओ आपको फिन होता कि आप आगे की तरफ लीन होगे ऐसा क्यों हुआ क्योंकि अब देखो यहां पर एक्स्प्रेंट करता हूं जैसे बस स्टॉप हुआ तो इस पर्सन का जो नीची वहला पॉर्शन है जो सीट के साथ है वह बस के साथ स्टॉप हो गया बट जो उपर का पॉर्शन है जो थोड़ा फ्लैक्जिवल है तो जो उप का पॉर्शन है चाहिए तो इसके नीचे वह ने धोफा दे दिया वह तुरत अस्टॉप हो गया है तो इस केस में ऊपर वा मोशें रहा चाहँ था नीचे वहुआस्ट केर्याश्क ने क्या ही लगा कि उपर वाला जो प्र्शन है या बोलुनी कि परसंन आगे की तरफ जु तो पुछा जाएगा कि अगर बस में बैठा पैसेंजर, बस में ब्रेक लगाने के शाथ वो आगे की तरफ जुख जाता है, तो वो कौन सा इनर्सिया है, तो आंसर होगा इनर्सिया ओफ मोशन, अगर पैसेंजर, बस में ब्रेक लगाने के साथ वो आगे की तरफ जुख जाता है, तो वो कौन सा इनर्सिया होगा, तो अंसर है इनर्सिया ओफ मोशन, क्योंकि वो मोशन में था, मोशन में रहना चाह रहा था, बड़ बस सड़नले स्टॉख हो गई, तो परसन आगे की तरफ जुख जाएगा, इक्जाम्पल होगा इनर्सिया ओफ मोशन, इन दे सेम बे, अगर कोई कार एक स्ट्रेट लाइन पर मूव कर रही है, तो वो अपनी डारेक्शन चेंज नहीं करेगी अपने आप, वो अस्ट्रेट लाइन पर ही मूव करती रहेगी, ठीक है, अगर कोई कार एक स्ट्रेट लाइन पर मूव कर रही है, तो वो अस्ट्रेट लाइन पर ही मूव करती रहेगी, ठीक है ना, तो यह अपनी डारेक्शन चेंज नहीं करेगी, तो यह होगा एक्जाम्पल किसका, इनर्सिय ओफ डारेक्शन का, सबढ़ें, इनर्सिय ओफ रेस्ट, इनर्सिय ओफ मोशन, और इनर्सिय ओफ डारेक्शन, अब देखिए इसे एक और अच्छे तरहिकर से समस्कें, इसे एक एग्जाम्पल से, आपको मैं कुछ चीजे रिमाइंड कराता हूँ, कि जब कार टाउन लेती है, तो पैसंजर को ऐसा लगता है, कि वो गेट से बाहर चला जाएगा, है ना, सोचो कि इस कार में, मैं ऐसा बनाता हूँ, थोड़ा, अब भी आसानी से बनाते हैं, इस तरह से, ऐसा कर्व है, तो अगर कार ऐसे जाली है, और वो टन लेती है, तो जो यहाँ पर पैसंजर है, उसको लगता है कि वो गेट के बाहर चला जाएगा, मिन्स अगर गेट खुला रहा, तो वो बाहर फिका जाएगा, इसलिए, अब कार में गेट बंद करके रखते हैं, कब टर्णा जाए, तो टर्णी के बग तो बिल्कुल गेट बंद होनी चाहिए, अगर आप लेफ टन ले रहा है, कार लेफ टन ले रही है, और राइट वाल परसन का गेट खुला है, तो हो सकता है कि वो गेट से बाहर चला जाएगा, कार से बाहर चला जाएगा, देखो, it is the inertia of direction, वो क्या है, समझे, हुआ यूँ, कि कार के साथ में ऐसा, में मेरे पास एक कॉपी है, एक परसन ऐसा है, एक परसन है, इस पर कार के सीट पे एक परसन बेठा हुआ है, अगर कार स्टेट लाइन में चल रही है, तो इसकी टेंडेंसी होगी कि वो स्टेट लाइन में ही चलता रहे, it is the inertia of direction, आपको दिख रहा है न, इस तरह स्टेट लाइन में ही चलता रहे, जब कार सडेंली एक टॉन लेती है, तो इस टाइम पे क्या होता है कि ये कार देखो, कार ऐसे मूग करना चाहिए, ये टॉन लेरी लेफ्ट, यहाँ जो परसन है, वो due to inertia of direction, वो स्टेट लाइन में जाना चाह रहा है, बट कार, देखो, लेफ्ट ले रहे हैं, तो जो परसन यहाँ था, बाहर चला रहे है, समझना मेरी बात, मिल्कुल ऐसा ह हो रहा है, ये कार है, वो लेफ्ट ले रहे है, बट due to inertia of direction, ये परसन पहले स्टेट लाइन में जा रहा था, तो वैसा ही जाना चाहेगा, बट कार लेफ्ट ले रहे है, तो क्या ही होगा, बिल्कुल ऐसे, अगर गेट खुला रहा, तो परसन कार से बाहर, it is the example of inertia of direction, सर ये inertia of direction का example कैसे हो गया, क्यों नहीं हुआ, due to inertia of direction, object अपने initial condition में रहना चाह रही है, इसलिए तो कार से बाहर जा रही है, कार ने इस तरह से turn ले लिया, बट देखो ना, कार यहां से left हो गई, तो ये नीचे चला जाएगा, ये बाहर चला जाएगा, ये बाह तो it is the example of inertia of direction, क्योंकि object इसी direction में रहना चाहता था, due to inertia of direction और कार ले ले ली, तो बैसे कैसे में इसे feel होगा, अगर gate बंध है, कि मैं बाहर की तरफ, ये राइट वर्ड, मुझे कोई throw कर रहा है, ठीक है ना, और gate खुला रहा, तो gate से बाहर चला जाएगा, ठीक है, तो ये एक्जामपल होगा, inertia of direction का, क्योंकि object इसी direction में है, वो अपने direction को मेंटेन करना चाह रही थी, कार ने left turn ले लिया, वो अपने direction को मेंटेन करने के चक्कर में गिर गया बाहर, ठीक है ना, means, अगर कोई object, या कोई passenger, during turning, वो gate के बाहर चला जाता है, gate खुला होने पर, या उसे fail होगा, कि मुझे rightward direction में, या outward direction में कोई धक्का दे रहा है, तो it is the example of inertia of direction, ठीक है, कभी-कभी accident भी हो जाती है, कर वो शीखेंगे बाद में, बट अभी ये तीन चीज़ें आप ध्यान रखो, inertia of wrist, inertia of motion, inertia of direction, ठीक है, तो इसे आप अपने copy में, अच्छी तरीका से लिखेंगे, इसका example, inertia of motion का, और inertia of direction का, due to inertia of direction, जब car turn लेती है, तो car में बैठा person, एक radially outward, एक jerk feel करता है, और वो क्यों feel करता है, तो अंसर है due to inertia of direction, अगर gate खुडा रहा, तो वो gate के बाहर चला जाएगा, खेर ये वाला experiment आप करके नहीं देखना, ठीक है ना, ये बिल्कुल नहीं करके देखने है, ये सारे, आसान है ये करके देख सकते, ये ज़्यादा danger है, आप gate के बाहर चले जाओगे, फिर दिक्कत हो जाएगी, ठीक है, तो आई हो, आप इस अच्छी तरीका से समझ पाया ह होंगे कि what is inertia and what is the types of inertia and its example, clear, तो आईए अब main point पे आते हैं, अब एक चीज समझी, जो मैंने बताया कि कोई object अपने initial condition में हिराना चाहता है, और object के एसी tendency को inertia बोलते हैं, और आप daily life में देख रहे हैं, कि जो object rest में है, उसे आप move करा सकते हैं, जो move कर रहा है, उसे आप stop करा सकते हैं, और object के आप direction की change करा सकते हैं, होती है, car turn नहीं लेती है, लेती है, means object rest से motion में हो रहा है, motion से rest में हो रहा है, और उसकी direction भी change हो रही है, तो अब हम लोग सीखेंगी, कि इसके पीछे का region क्या है, ठीक है न, means अब हम लोग जानने जा रहे हैं, इस level पे कि force को कैसे define किया जाए, ठीक है, तो बात करते है, newton's first law of motion, और newton's first law of motion कुछ और नहीं है, law of inertia है, या बोले definition of force का हो जाता है, ठीक है, Newton's first law of motion क्या है, law of inertia, law of inertia, ठीक है, या बोले, it defines the, force, it defines the force, यह force को define करती है, आईए हम लोग बात करते हैं इस point पर, अब आप से पूछा जाए, आपने force का definition class, 6, 7, 8, सब में पढ़े हैं, previous classes में पढ़े चुके हैं, बट अब देखते हैं कि force को एक और नई तरीके से कैसे बताएं, तो देखिए, according to Newton's first law of motion, object अपनी initial condition को तब तक नहीं change करती, जब तक उस पे कोई force नहीं लगता, या, ऐसे बोल सकते हैं कि force वो factor है, जो object को rest से motion, motion से rest और direction चेंज कर सकती है, अब पुछा जाए, इस level पे कि आप मुझे बताएं कि what is the definition of force, तो आप बोल सकते हैं कि due to force, या, ऐसे बोल सकते हैं कि due to which, due to which, object जो है, वो क्या, rest, motion, motion, rest, और, it can, change, direction, समझना, यह क्या क्या कर सकता है, due to which, कोई object, rest से motion में हो सकती है, motion से, rest में हो सकती है, और, object का, direction, change हो सकता है, तो, जो इन सब काम को कर सकता है, वही force है, पुछाज है, कि what is force, तो बोलेंगे, due to that, object, rest से motion में आजाए, या, motion से, rest में आजाए, या, उसकी, direction, change हो जाए, तो इन सब काम को, जो कर सकता है, वो कुछ और नहीं है, वही force है, समझा रहा है, पर आप ऐसा ही बोल सकते हैं, इसले को कई तरीके से, एक ही sentence को बोला जा सकता है, मैं इसे ऐसा ही बोल सकता हूं, कि object is in initial condition, unless, net force, on the object is zero, means, अगर object पे कोई force नहीं लग रहा है, तो वो अपने initial condition में होगा, और यहाँ initial condition से meaning है, कि अगर वो rest में है, तो rest में रहेगा, motion में है, तो motion में रहेगा, एक given direction में है, तो उसी direction में, move करता रहेगा, तो जो factor, या due to which, object, rest condition को change कर ले, motion वाले condition को change कर ले, direction change कर ले, वो क्या है, force है, यहनिकि force is the cause, due to which, object, rest से motion में, motion से rest में, और direction, change हो सकता है, तो आई हो, आप इसे समझे होंगे, कि inertia क्या है, और force की definition क्या होगी, तो, इस सारी चीजे, थोड़ी बारिकी से आपको समझ आए, तभी आगे के चीजे आपको और समझ आएगा, तो I hope, आप जो आज सेखे हैं, वो एक तो, कि inertia क्या होगा, तो कि आपने क्या क्या सेखा, एक आपने सेखे, inertia क्या होगा, फिर taps of inertia, चीक है ना, और फिर आपने सेखे, new tense, first law of motion, first law of motion, क्या होगा definition, एगर कोई object rest में है, तो वो rest में रहेगा, constant blast is move कर रहा है, तो constant blast is move करता रहेगा, किसी given direction में है, तो वो given direction में रहेगा, जब तक उस पे, net force zero है, या बोले, जब तक उस पे कोई force अपलाए, नहीं किया गया है, या बोल सकते हैं, कि force, वो region है, जिससे कारण, object अपनी, rest condition को change करता है, है ना, इसको क्या बोलते हैं, inertia of rest, inertia of motion, this is the inertia of direction, जो इन सब को change कराता है, वो क्या है, force है, ठीक है, अब मैं आप से पूछता हूँ, कि, आपका, blazer है, या coat है, hangar में टंगा हुआ है, जब आप उस पे डंडा मारते हैं, तो जो धूल है, जो भी dust है, वो नीचे, गिर जाती है, ये, किस type का inertia है, ठीक है, question समझा, hangar में, आपका coat, या blazer जो भी ये, टंगा हुआ है, उस पे धूल थोड़ा, जम गया है, और जब उससे आप डंडा मारते हैं, तो धूल, नीचे गिर जाती है, आपको बताना है, कि ये, किस type के inertia का example है, inertia of race है, inertia of motion है, या inertia of direction है, ठीक है, और आपको, इसकी definition, note करनी है, ठीक है, यह मैंने word में बोले हैं, आपको copy में note करना है, और फिर मुझे, send करना है, तो आपका जो homebook रहा, कि इसे arrange करके लिखना, आज कोई numerical नहीं है, इसे arrange करके लिखना, copy में और इसने लिखना, और अभी जो मैंने, एक example आपको, बता रहा हूं, उसे explain करना, कि हैंगर में, एक coat है, और उस पर धंडा मारने से, धूल नीचे गिरती है, तो यह किस type का, inertia का example है, ठीक है, तो बस आज इतना ही, next ही, हम लोग, इसे आगे पढ़ेंगी, ठीक है, तो आज एक fair copy बना लो, और इसमें यह सारे नोट करके, मुझे वर्टसप करो, आज बस इतना ही, ठीक है, मैंने जो explain करा था, बस का तेनी example, कि कोई passenger, बस स्टार्ट होने पे पीछे की तरफ जुख जाता है, बस सड़्ेनी जब स्टॉप होती है, तो आगे की तरफ जुख जाता है, और जब कार्ट टर्न लेती है, तो कार्में बैठा पैसंजर, फिल करता है, कि उसे रेडियली आउट वर्ड, कोई जर्क लग रहा है, ऐसा है, अगर गेट खुला होता, तो वो बाहर की तरफ चला जाता, तो इसे आप बिल्कुल अपने वर्ड में, कॉपी में लिखना, क्योंकि ये पेपर में भी आएंगे, पुछ लिए जाएगा, कि से एक्स्प्लेन करें, अगर इनर्षी आफ रेस्ट का यहां पल दें, इनर्षी आफ मोशन का, इनर्षी आफ डारेक्शन का, तो यह आपके काम आएगा, ठीक है, तो आज थोड़ा थियोर्य वाला पाठ इन्ठा, नेक्स बेसे, नमेरिकल मिक्स होकर आएगा, ठीक है ना, यानि निूतंस second law की तयारी करेंगी कैसे नूतंस second law पढ़ है विसमें क्या क्या है व्यूपर्स यूक्ष की 데fini dolly देता और आए होग है अब आप अच्छी देफिनिशन अच्छी समझीद टिए कि फोर्स क्या چीज है है । okay